हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? आप सभी लोगों के अपने इस चैनल पे मैं स्वागत करता हूँ। मेरा नाम महेश तिवारी है और आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। इस क्वेश्चन को बनाओगे तो बेशक आपके लिए आसान हो, कुछ बच्चों के लिए हार्ड भी हो सकता है, पर ये मान के चलो कि ये क्वेश्चन जो है इंटरेस्टिंग है, जिसमें बहुत से बच्चे लोग कंफ्यूज कर जाते हैं। Eight root thirty five divide three root five. अब यहाँ पर एक चीज़ तो कंफर्म है कि रूट थर्टी फाइव डिवाइड तो हो रहा है रूट फाइव से, लेकिन एट आपका थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है, तो इस केस में हम इसको कैसे सोल्व करेंगे? तो चलिए इसको शुरू करने से पहले आप थोड़ा सा एक्सपोनेंट के बारे में जान जाइए। जहाँ तक मेरे को पता है आप सभी लोग एक्सपोनेंट तो पढ़े ही होंगे। यहाँ पर हम लोग हैं जो बहुत कुछ पढ़े थे, जैसे कि आपका आ, अगर हम रूट के अंदर लिखते हैं ए बी, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ root A into root B, expand कर सकता हूँ मैं। अगर मैं ऐसे कर दूं कि root A into root B, तो इसको भी लिख सकते हैं हम लोग रूट अंडर ए बी। पर यह ध्यान रखना कि अगर root A plus root B है तो आप इसको रूट अंडर ए बी नहीं कर सकते हो, या फिर root under A plus B नहीं कर सकते हो। इस चीज़ का ख्याल रखना है। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। रूट अंडर थर्टी फाइव है तो मैं इसको एग्जैक्टली इसी बेस पर एक चीज़ तो लिख सकता हूँ ना फैक्टराइज करके कि eight root under five into seven divide three root under five. ये चीज़ तो मैं लिख ही सकता हूँ according to this formula, exponent का जो फार्मूला है। अगर मैं और आगे बढ़ूँ तो इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ eight root under five into root under seven divide three root under five. यहाँ से क्वेश्चन आपका देखो ट्विस्ट आना शुरू हो गया कि आप इसको क्या कर दिए, आप रूट थर्टी फाइव को एक्सपेंड किए और फाइव इंटू सेवन किए, फिर हम इसको क्या किए, डिसोसिएट किए, रूट फाइव अलग और रूट सेवन अलग। अगर आप बच्चे की तरह से बनाना चाहते हो तो आप ऐसे लिख सकते हो eight into root five into root seven और divide by three into root five. अब यहाँ से हम रूट फाइव और रूट फाइव को क्या कर सकते हैं भाई, काट सकते हैं। तो लियो मैंने इसे काट दिया। अगर मैं काट दिया तो हमारा क्या बचा भाई, तो एट ऊपर में बचा रूट अंडर सेवन और फिर मैं इसको क्या लिखूंगा, थ्री। इसको लिखने का दूसरा तरीका आप ये कर सकते हो, आप डायरेक्ट लिखो eight by three root under seven और ये रहा आपका आंसर। तो देखो है ना छोटा सा क्वेश्चन पर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इंटरेस्टिंग मैं इसलिए कहूँ क्योंकि आपका क्लास एट हो, नाइन्थ हो, टेंथ हो, हर जगह इसका यूज होता है और बच्चे लोग हमेशा इसमें कंफ्यूज कर जाते हैं। जैसे ही देखते हैं कि इतना रूट के अंदर आ गया, ये भी रूट के अंदर आ गया, वो इसमें डर जाते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना, मेरे साथ बने रहना। आपके अपने इस चैनल पे वीडियो समय समय पर अपडेट होते रहते हैं, आपको बस हमारे वीडियो के साथ बने रहना है। Thank you. फिर एक नए वीडियो के साथ बहुत जल्द हम लोग मिलने वाले हैं।